Relative motion in two dimension का एक बहुत ही बड़ा सेगमेंट है रिवर क्रॉसिंग प्रॉब्लम। तो है ये एक्चुअली बहुत आसान। अगेन आपको यहाँ पे अच्छे डायग्राम्स बनाने, अच्छे डायग्राम बनाओगे तो सब कुछ सॉल्व कर पाओगे। यहाँ पे होता है कि इस तरफ हमारे पास नदी एक बह रही है जिसकी स्पीड हमें दी हुई है v। तो सबसे पहले तो हमें ये लिखना पड़ेगा कि भाई this is velocity of river with respect to ground. ये जो हमें स्पीड दी है ये विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड होती है, क्योंकि नदी तो ज़मीन के ऊपर ही बह रही है। ग्राउंड को हम हमारा अल्टीमेट रेफरेंस फ्रेम मान के चलते हैं यहाँ पर। वैसे तो अल्टीमेट रेफरेंस फ्रेम कुछ नहीं होता। फिर यहाँ से एक इंसान है इस जगह पर, है ना, और उसको रिवर क्रॉस करनी है। अब वो रिवर क्रॉस करना चाहेगा तो वो रिवर में तैरेगा, तो उसकी कुछ स्पीड होगी। लेट से उसकी स्पीड इस तरफ वो चलना शुरू किया, तैर रहा है, है ना, और एक एंगल हम थीटा यहाँ से लिख देते हैं। थीटा हमने लिख दिया। थीटा आप कहीं से भी नाप सकते हो, आप यहाँ से भी थीटा नाप सकते थे। समझने की बात क्या है, ये जो स्पीड ऑफ मैन हमें दी जाती है ना, स्विमर स्पीड, स्विमर स्पीड वो दी जाती है हमें यू। और ये यू क्या होता है? ये होता है speed, sorry velocity of man with respect to river, क्योंकि वो रिवर में यू स्पीड से तैर रहा है। तो हमारे पास आ जाता है velocity of man with respect to river is equal to u at an angle theta, ये जो भी है। तो इसको मैं वेक्टर इस तरीके से लिख देता हूँ, ये जो भी हमें बनाया हुआ है। सिमिलरली ये जो वैल्यू हमें दी हुई थी ये मैग्नीट्यूड में v के बराबर है। ओके, यहाँ से देखो हम क्या लिख सकते हैं, velocity of man with respect to river, ये जो है ना, इसी को आपको लिख देना होता है velocity of man minus velocity of river, है ना। तो ये कौन सी आ गई, ये जो वेलोसिटीज आई हैं अब ये with respect to ground, with respect to ground आई हैं। क्या हो गया, velocity of man with respect to river. यहाँ से आपको क्या करना है, आपको ये पता करना होता है। तो आप ये कर देते हो velocity of man with respect to ground becomes velocity of man with respect to river, है ना, और ये वाला दूसरी तरफ चला जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ये हो जाता है plus velocity of river with respect to man. सारे के सारे वेक्टर हैं और यही फॉर्मूला हमारे काम आने वाला है। इसको फिर से समझो, होता क्या है, मैन चाहता तो था ये इधर जाए, है ना, ये तैर भी इसी दिशा में रहा था, लेकिन रिवर भी इधर जा रही है, तो इफेक्टिवली ये यहाँ पहुँचने वाला और ये हो जाती है हमारी velocity of man with respect to ground. तो इसका मैं डायग्राम यहाँ पे बड़ा बना देता हूँ। ये था हमारा velocity of man with respect to river, फिर उसमें ऐड हो जाएगी velocity of river with respect to ground, और हमारे पास जो नेट आ जाती है ये आ जाती है velocity of man with respect to ground. अभी आपको दिख रहा है कि ये वर्टिकल आ गया, लेकिन ज़रूरी नहीं है वो वर्टिकल है, ज़रूरी नहीं है वो वर्टिकल है, वो इधर भी आ सकती है, इधर भी आ सकती है, कहीं भी आ सकती है। ठीक है, तो इसमें अब दो तीन तरह के सवाल बनते हैं। बोला जाएगा कि भाई हमको इसके ठीक रिवर के सामने पहुंचना है, या यहाँ पे किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंचना है, या फिर हमें मिनिमम टाइम में पहुंचना है, तो किस दिशा में एम किया जाए, ये एंगल कितना रखा जाए कि हम ठीक सामने पहुंच जाए। इसी तरीके के सवाल बनते हैं। तो क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं।
कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं। देखो, हमें रिवर का जो विड्थ दी होगी, लेट से वो डिस्टेंस दिया हुआ है डी। यहाँ पर हमारा वो जो इंसान था स्विमर, वो यहाँ से चालू होता है और अगर वो ठीक सामने पहुँचता तो ये उसके सामने वाला पॉइंट है, ना। फिर उसने जब तैरना शुरू किया, ये है उसकी speed u at an angle theta. Theta मैं यहाँ से नाप रहा हूँ, आप कहीं से भी नाप सकते हो। उसके हिसाब से फॉर्मूले थोड़े से आड़े टेढ़े हो जाते हैं, कॉस का साइन हो जाता है, साइन का कॉस हो जाता है, इसीलिए फॉर्मूले रट्टे मारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, मत रटने की कोशिश करना। हमें दे दिया जाएगा कि आ, हमारे पास नदी की कुछ इस तरीके से, यहाँ पे बना देता हूँ, this is a velocity of the river, ठीक। अब ये हो सकता है हमारे पास टोटल वेलोसिटी इंसान की कितनी होगी, उसकी खुद की थी विद रेस्पेक्ट टू रिवर, और रिवर की जितनी थी वो भी आपको इधर ऐड करनी पड़ेगी ये। तो हमारे पास जो टोटल स्पीड आ जाएगी net with respect to ground, ये आ जाती है। तो इंसान चलना तैरना इस दिशा में चाहता था, चाह भी क्या रहा था, तैर इधर ही रहा था, लेकिन वो पहुंच जाएगा इधर, तो उसका फेस इधर था, वो ऐसे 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 बेसिकली यहाँ पहुंच जाएगा, और ये मान लो इस पॉइंट पे पहुंच गया, ठीक है। तो इसको जो बोला जाता है ना कि वो देखो शुरू कहाँ से हुआ था, यहाँ से शुरू हुआ था, पहुँच गया है यहाँ पर, दिस डिस्टेंस, इस डिस्टेंस को बोला जाता है दिस इज ड्रिफ्ट। आप इसको डी लिख दो या फिर आप इसको एक्स लिख दो, कुछ भी आप इसको लिख सकते हो। सबसे पहले तरीके सवाल आते हैं कि टाइम कितना लगा, टाइम कितना लगने वाला है। टाइम लगेगा, देखो यहाँ से यहाँ पहुँचना है, नदी क्रॉस करनी है, बेसिकली वाई डायरेक्शन हमारा ये हो जाता है, यहाँ पे कोऑर्डिनेट सिस्टम भी बना देते हैं हम, ये है हमारा एक्स डायरेक्शन, ये है हमारा वाई डायरेक्शन। टाइम लगेगा distance divided by speed, distance है हमारे पास डी, स्पीड कितनी है वाई डायरेक्शन में है you sine theta, तो आ जाएगा you sine theta. इसी को आप लिख सकते हो डी अपॉन यू वाई. आपको ये वाली वैल्यू याद रखनी चाहिए, ठीक। अच्छा, मुझसे पूछा है कि मिनिमम टाइम कब होगा, तो ये हम देख भी सकते हैं कि मिनिमम टाइम के लिए अगर वो सीधा ही चलेगा तो सबसे जल्दी वाई डायरेक्शन का डिस्टेंस कवर करेगा, क्योंकि उसकी तो एक कैपेसिटी है, उसके लिए यू का मैग्नीट्यूड सेम है, वो खाली एंगल बदल सकता है। तो अगर आपको सबसे जल्दी क्रॉस करना है तो ये मेक सेंस करता है कि आप भाई सीधे डायरेक्शन में ही कूद जाओ, है ना, उधर ही तैरना शुरू कर दो। फॉर्मूले से भी दिख रहा है, टाइम को मिनिमाइज करना है तो साइन थीटा को मैक्सिमाइज कर दो, यानी कि थीटा 90 हो जाएगा, बेसिकली डायरेक्टली आपको ऐसे जाना है। तो टी मिनिमम, इसका मतलब स्विम स्ट्रेट।
ठीक, अब हमसे पूछा जाएगा दूसरी चीज़ कि ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट डी की वैल्यू कितनी आ रही है, तो वो कैसे करोगे? देखो जितना भी टाइम उसको लगा है, टाइम तो इतना लगा है चलने में, उसको आप मल्टीप्लाई कर दो एक्स डायरेक्शन में नेट वेलोसिटी कितनी है, है ना, तो वो आ जाता है U X into time T. U X की वैल्यू कितनी है बताओ, इस दिशा में, है ना, इस दिशा में ले लो, चलो यहाँ पर थी हमारे पास v, v minus u cos theta, तो इसकी वैल्यू आ जाती है v minus u cos theta multiplied by time t. Time t की वैल्यू कितनी है, टाइम टी की वैल्यू आ जाती है d upon u sine theta. ठीक है, तो हमारे पास ये इस तरीके से कुछ वैल्यूज़ आ जाती हैं। अब आपको ये एग्जैक्ट वैल्यूज़ रट्टे मारने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे तो आप सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। शर्त ये है डायग्राम्स अच्छे बनाने, तो Notes ले लो। अब एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। A man can swim with a speed of 4 kilometer per hour in still water. How long does he take to cross a river of, uh, 1 kilometer wide if the river flows steadily at 3 kilometer per hour and he makes his strokes normal to the river current? तो यहाँ पे पहले डायग्राम ज़रूरी है अच्छे अच्छे बनाना। यहाँ पर हमें इसकी जो टोटल डिस्टेंस दी हुई है वो है 1 किलोमीटर। रिवर की स्पीड है इस दिशा में 3 किलोमीटर पर आवर और उसकी खुद की स्पीड है 4 किलोमीटर पर आवर। और वो किस दिशा में चल रहा है उसको बोल दिया गया है कि भाई रिवर का करंट इस दिशा में है, उसके परपेंडिकुलर जाना है, तो बेसिकली वो सामने जाने की कोशिश करता है इस तरीके से हमारे पास, और उसकी स्पीड है 4 kilometre per hour. How far down the river does he go when he reaches the other bank? तो इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे? देखो 4 से ये इधर जाना चाहता था, पहले तो आप पता कर लो कि कितनी देर में ये क्रॉस कर सकता है। वी वाई, वाई डायरेक्शन में हमें स्पीड दे रखी है, उससे आप पता कर सकते हो टाइम कितना लगेगा। और फिर इसकी एक्स डायरेक्शन में इसकी खुद की स्पीड नहीं है, लेकिन रिवर की स्पीड इसमें ऐड हो रही होगी ना इस तरीके से, इसकी एक्चुअली तो स्पीड ऐसी होने वाली है, ठीक। उसके हिसाब से आप पता कर सकते हो भाई यहाँ से ड्रिफ्ट कितना हुआ उस गिवन अमाउंट ऑफ टाइम में, और आप एक्चुअली पता भी कर सकते हो यहाँ पे कहाँ आएगा, यहाँ वो यहाँ पहुँचने वाला है ना, वो जला सीधे है लेकिन पहुँचेगा यहाँ पे। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत सिंपल न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखो कैसे आया। हमारे पास सबसे पहले हम निकालेंगे कि हमें टाइम कितना लगता है। टाइम की वैल्यू हो जाएगी distance which is 1 kilometre divided by speed which is equal to 4 kilometre per hour. तो यहाँ से वैल्यू आ जाती है 1/4, क्या आएगा सेकेंड, सेकेंड नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा सेकेंड की जगह आर। 1/4 आर आया यानी कि 15 मिनट हो गए, पर इसको अभी आर में ही रहने देते हैं, ठीक।
ओके, लेकिन ये यहाँ से यहाँ पहुँचेगा उतनी देर में ये इस तरफ भी आएगा। तो ड्रिफ्ट कितना हो सीधे सीधे बता सकता हूँ। Drift D is equal to three into one by four. Three क्या है, इसकी इस डायरेक्शन में जो स्पीड आई थी रिवर के कारण, और टाइम है ये, तो three into one by four which is equal to point seven five, क्या होगा ये किलोमीटर, है ना। तो ये आ जाता है हमारे पास सेवन फिफ्टी मीटर। बहुत ही सिंपल सा ये सवाल था। एक और बहुत ही अच्छा सवाल देखते हैं। कुछ सवाल इस तरीके के भी हो सकते हैं, बोल दिया कि हमारे पास यहाँ पर स्विमर था, है ना, और इसके ठीक ऑपोजिट एक पॉइंट था, ये था लेट से पॉइंट, दिस इज ए, और यहाँ पर पॉइंट है बी, और इसको पहुँचना है पॉइंट बी पर, इसको एक्चुअली यहाँ पहुँचना है। तो अगर वो इसी दिशा में तैरना शुरू कर देगा तब तो वो यहाँ नहीं पहुँचेगा, क्योंकि हमारी रिवर इस तरफ बह रही है, रिवर की स्पीड है इस तरफ भी, तो उसको डेफिनेटली इधर कहीं पर तैरना होगा, ठीक है। इसको स्विमर को जो चलना होगा वो इस तरफ कहीं चलना वो शुरू करेगा, तभी वो यहाँ कहीं जाएगा। इसको लगेगा ये इधर जा रहा है, लेकिन ड्रिफ्ट के कारण वो इधर आ जाएगा। तो इस तरीके के सवाल को आप कैसे सॉल्व करोगे? देखो इसमें कॉन्सेप्ट ये होता है कि इंसान की स्पीड ये थी हमारे पास, हम बात करेंगे velocity of man with respect to ground is equal to velocity of man with respect to river plus velocity of river with respect to ground. तो इसमें रिवर की स्पीड आप ऐड कर दो यहाँ पर, ये इस तरीके से ऐड हो जाती है हमारे पास, है ना। देखो यही वेक्टर था, यही वेक्टर इधर ऐड हो जाता है हमारे पास, ये नेट स्पीड आ जाती है ना, ये है velocity of man with respect to, और इसका आपको एंगल, यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ सिमेट्री ज्योमेट्री कुछ तो दिया होगा, उससे आप पता कर सकते हो यार ये एंगल कितना होना चाहिए, फिर आप कंपोनेंट वगैरह निकाल के कैलकुलेशन कर सकते हो। कॉन्सेप्ट ये है कि जो फाइनल वेलोसिटी होनी चाहिए ना, velocity of man with respect to ground, वो बी की तरफ पॉइंट करेगी, तो फिर वो बी की तरफ ही जाएगा। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ये सवाल बहुत ही अच्छा है, इसमें relative motion in two D and relative motion in one D का बहुत अच्छा इस्तेमाल है। तो इस क्वेश्चन को ज-, हाँ, सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करना। A swimmer crosses a flowing stream of width d to and fro in time t1. To and fro का मतलब क्या हुआ? देखो वो अगर वो यहाँ से स्टार्ट होता है तो वो ऊपर जाता है और यहाँ से फिर इस तरफ वापस आ जाता है, और उसको टाइम लगता है T one in a flowing stream. तो इसका मतलब समझो कि जिस वक्त वो इधर गया होगा, है ना, उसको इस तरीके से चलना पड़ा होगा यू, क्योंकि इस तरफ वेलोसिटी है वी। वो इधर पॉइंट करता है, रिवर की इस तरफ ऐड हो जाती है, नेट वेलोसिटी उसको सामने की तरफ हो जाती है और वो इस तरीके से क्रॉस कर लेता है। फिर वहाँ पहुँचता होगा, वहाँ से अब किस तरफ चलेगा, अब फिर उसको इस तरफ चलना पड़ेगा, है ना, फिर से उसमें वेलोसिटी इस तरफ रिवर की ऐड होगी, फिर नेट वो सामने वेलोसिटी आएगी और फिर वो इस तरफ आ पाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी जो कई लोग मिस कर जाते हैं।
इस तरीके से उसने टू एंड फ्रो मोशन किया और उसके पास जो टाइम आ जाता है वो आता है टी वन। ठीक, the time taken to cover the same distance up and down the stream is T two. अब क्या करता है वो, अप एंड डाउन स्ट्रीम, तो मान लो वो यहाँ से चलता है इस तरीके से और इस तरीके से वापस आता है, है ना, अप एंड डाउन स्ट्रीम हो गया, तो ये कहलाएगा, ये लगता है टाइम इसको T two. Then the time the swimmer would take to swim across a distance two D in still water is. तो यहाँ पे हमें <laughs> दो तरह के मोशन देखने, ये टू डी वाला मोशन हो गया रिलेटिव, ये वन डी वाला मोशन हो गया। अब आपको पता करना है कि हमें time taken to travel across two D in still water, हमें जो बताना है वो है time is equal to two D divided by उसकी जो भी स्पीड थी यू। ये चीज़ हमें बतानी है। बहुत अच्छा सवाल है, इक्वेशन लगी, यहाँ पे आपको बेसिकली ये देखना पड़ेगा ये वाली वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना आ रहा है। यहाँ पे आप इस तरीके से राइट एंगल ट्रायंगल बनाओ, पाइथागोरस थ्योरम लगाओ। बहुत अच्छा सवाल है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। सॉल्व करना शुरू करते हैं, उससे पहले कुछ और चीज़ें मैं यहाँ पे डी इस तरीके से लिख देना चाहिए था। ये था डिस्टेंस डी, ये भी था डिस्टेंस डी। ठीक है, पहले हम देखते हैं जब इसने टू एंड फ्रो रिवर को इस तरीके से यहाँ पर क्रॉस किया है, इस केस में मैं बनाऊंगा इसकी जो स्पीड इस तरफ रही होगी ये थी यू, और उसमें रिवर की इस तरीके से ऐड हुई होगी वी, तब जाकर के वो इस तरीके से यहाँ पर परपेंडिकुलर इसकी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी इस तरीके से आती है, तभी तो वो सीधा जा पाता है। क्या कोई मुझे इसका मैग्नीट्यूड बता सकता है? हमारे पास velocity of man with respect to ground, इसका मैग्नीट्यूड है ना, उसकी वैल्यू क्या है, वो आ जाती है under root of U square minus V square. हमें जो टाइम टी वन लगा है, टी वन की वैल्यू आ जाती है, टी वन में उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, two D, T one is equal to two D divided by कितनी स्पीड के साथ किया है। देखो इधर जा रहा होगा तब भी, मतलब वो चला इस तरफ था लेकिन उसका जो मैग्नीट्यूड था वो इतना ही आता है। जब वो वापस आ रहा होगा तब वो इस तरफ चला है, लेकिन यहाँ पर भी ऐड होकर के ट्राइंगल सेम ही बनता है। आप देखोगे वहाँ भी मैग्नीट्यूड इतना आता है। तो यहाँ पर हमारे पास जो स्पीड हो जाएगी वो हो जाएगी U square minus V square. ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। अब इक्वेशन नंबर टू बनेगी हमारी यहाँ से, है ना। यहाँ पर एक बार वो आता है इस तरफ, दूसरी बार जाता है इस तरफ, दोनों में बराबर टाइम नहीं लगेगा। एक बार वो अप स्ट्रीम जा रहा है तो उसमें हमारे पास उसकी इफेक्टिवली वेलोसिटी कम होगी, दूसरी बार डाउन स्ट्रीम जा रहा है तो उसमें रिवर की वेलोसिटी ऐड हो जाती है। अच्छा, पहली बात तो वो इस तरफ आ पाया, इससे ही हमें पता चल जाता है कि भाई उसके जो यू का मैग्नीट्यूड है वो वी से ज़्यादा है। क्या मुझे बता सकते हो टी टू की वैल्यू कितनी होगी?
T two will be equal to time taken to go upstream. Upstream जाने में कितना टाइम लगता है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। इस तरफ आते समय उसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, उसकी खुद की थी यू, लेकिन रिवर उसे पीछे बहा रही है तो वो जाता है यू माइनस वी, तो जाएगा यू माइनस वी। ये चल रहा था हमारा मोशन इन टू डी, ये चल रहा है हमारा मोशन इन वन डी। अच्छा, ये तो एक तरफ जाने का ही टाइम आया, प्लस इसमें ऐड करना पड़ेगा वापस आने में कितना टाइम लगता है, प्लस करेंगे प्लस डी डिवाइडेड बाई, वापस आते समय उसकी इफेक्टिव वेलोसिटी कितनी हो जाती है, V plus U which is equal to V plus U. यहाँ पर अब आप इसका एलसीएम लोगे तो ये हो जाता है d into U plus V plus D into U minus V, और डिनोमिनेटर में आ जाता है हमारे पास U square minus V square. इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है, देखो दिया जाता है two D U upon U square minus V square is equal to T two. ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर टू। हमारे पास वन है, हमारे पास टू है। अच्छा देखो हमारे पास यहाँ पे एक टर्म आ रही है U square minus V square, यहाँ पर उसी का अंडर रूट है, है ना, ये भी डिनोमिनेटर में, ये भी डिनोमिनेटर में है। तो मैं क्या करूँ, इस वाली इक्वेशन का स्क्वायर करके इससे डिवाइड कर देता हूँ, तो उससे मेरे पास कुछ आ जाएगा। देखो मैं वन का स्क्वायर करके टू से डिवाइड कर देता हूँ, लेफ्ट हैंड साइड में क्या वैल्यू आ जाएगी, T one square by T two, ये आ जाएगा टी वन का square divided by T two is equal to, right hand side में क्या वैल्यू आएगी, देखो डिनोमिनेटर वाली टर्म्स तो कट जाएंगी ऐसे कैसे, इसका स्क्वायर यानी कि four D square divided by इसकी वैल्यू है two D U, two D U, यहाँ डी से डी कट गया तो इसकी वैल्यू टू आ जाती है, which is equal to two D upon U, और सवाल में हमसे यही पूछा था तो वो आ जाता है T one square upon T two. Option number A is the correct answer. बहुत ही अच्छा ये सवाल था। आपको पता है आप रिवर बोट प्रॉब्लम के कॉन्सेप्ट्स को सी बोट प्रॉब्लम में नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि सी इतना बड़ा है कि वहाँ पे अर्थ का कर्वेचर इफेक्ट आने लगता है, वो फिर वो थ्री डायमेंशनल रिलेटिव मोशन बन जाता है। ऐसा होता है क्या? नहीं, ये सब हमारे सिलेबस में नहीं है। क्या क्या सिलेबस में? सारा का सारा एक महीने में कंप्लीट कराया, दो दो घंटे की क्लासेस हैं, एक महीने में पूरी फिजिक्स कंप्लीट हो जाएगी। Link is in the description, जहाँ पर बहुत सारे previous year question, all the concept, handmade graphics, colourful notes, सब कुछ मिलता है, जरूर देखना उसको। साथ में मेरे Vlogging Channel को सब्सक्राइब कर लो और उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। फिर आपको इस क्यू आर कोड को स्कैन करना है, स्कैन करके कुछ अमाउंट डोनेट करो ताकि मेरी मदद कर सको यार, प्लीज़ कर दो, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में।